Hello friends, Welcome back to our YouTube channel Last video मैंने आपको FTP account create करना च्खाया था इसे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि आप FTP account अपने laptop में कैसे access करेंगे Okay friends, let's start For accessing FTP account, you have to download files जिना, first of all तोससे पहले हम Google Chrome पे जाएंगे वहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, वहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है हमें FileZilla Download, type करना है सबसे पहला जो लिंक आएगा हमें उसे क्लिक करना है जैसे ही आप इस पे लिंक पे क्लिक करेंगे according to your window वह अपने आप आपको बता देगा कि आपकी laptop में कौन सा FileZilla Download होगा, आपको FileZilla Client पे प्लिक करना है जैसे आपका FileZilla Download होगा, आपको इसको अपनी सिटम में इंस्टॉल करना है इसके लिए आपसे कुछ अथेंटिकेशन समानेगा, आपको इसे एस करना है License Agree करना है यह आपको Brave Browser के लोलेगा, इसको आप रिकलाइन कर दीजे और Next कर दीजे इसके बाद आपसे ही पूछेगा कि आपको FTP account एकसे किसे देना है सिप Admin को देना है या जो भी आपका Computer इनीस कर रहा है उसे आपने Coding Only For Me एड्मिन के लिए पी चोज़ कर सकते हैं और जो भी आपके सिस्टेम को उसके लिए पी चोज़ कर सकते हैं यह मेरा Personal Laptop है तो इससे सिफ मही एकसेस करती हूँ तो मैं Anyone who use this computer मैं उसे इसकी वो दूँगी एकसेस दूँगी Then इसके बाद Next उसके बाद आप यह देख लीजे आपको क्या क्या आइकन्स चेहिए Desktop आइकन पी चाहिए मुझे एक Shortcut FileZilla का Then उसके बाद Next Then Next Then Install और आपका FileZilla अपने आप Instagram में स्टार्ट हो जाएगा Then Finish Okay friends जैसर के आप देख सकते हैं मारा FileZilla यहां पर इंस्टाल हो चुका है आपको अपना FileZilla उपन करना है FileZilla उपन करने पर आपके पास एक ऐसी विल्डियो उपन होकर आएगी इसके अंदर आपको क्या करना है आपको अपना होस्ट के अंदर अपना dedicated IP password डालना है जो आपके cPanel में आपके पास होगा Dedicated IP address जैसे के आपना हाँ देख रहे हैं मेरा मैं आपको यहांसे से copy करके अपने FileZilla के host में डालूं पेस्ट कर दूंगी Then Username में आपने जो मैंने आपको FTP account बनाने स्खाया था वह FTP account आप इसके इंदर डालेंगे admin at the rate beauty creative dot com उसके बाद आप इसमें password डालेंगे जो भी password आपने डाला था वह आप इसमें लिकेंगे उसके बाद आप यहांपे port number डालेंगे port number FTP account के लिए by default 21 होता है तो आप यहांपे 21 एकेंगे Then Quick Connect जैसे आप Quick Connect करेंगे यह आप किस files को लेने स्टार्ट कर देगा और आपके कास यह authentication है इसको आप OK करेंगे Then आपको जो connection है वो established जोने स्टार्ट हो जाएगा और आप यहां दे सकते हैं कि जो मेरा connection है वो successfully established हो गया है और मेरी Quick HTML में YouTube Creative के अंदर जो भी files थी वो सारी files यहां पर आ चुकी है अब आपको इसके अंदर जो भी changes करने हैं आप यहां पर कर सकते हैं और वो सारी changes आपको आपकी website पर show होंगी OK friends तो मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि आप FTP account को कैसे access कर सकते हैं अगर आपको FTP account से related कोई और query है या आपको इसके बारे में कुछ और भी चानते हैं तो प्लीज कमेंट section में कमेंट करें और हमारे चैनल को subscribe Thank you for watching